राधे राधे, जय श्री कृष्णा। मैं सीमा सिंह बड़ों को चरण स्पर्श, छोटों को प्यार और बराबर वालों को तहे दिल से नमस्कार करती हूँ। आज हम बैशाख मास के महात्म्य का बाईसवाँ अध्याय सुनेंगे। हमने अब तक इक्कीस अध्याय सुने हैं। अध्याय सुनने से पहले आपसे एक करुण रिक्वेस्ट है कि अगर आपको यह महात्म्य सुनकर अच्छा लगा है, आपको इसका पुण्य फल प्राप्त हुआ है, तो इसे ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें, अपने दोस्तों रिश्तेदारों में इसे शेयर करें ताकि उन्हें भी वैशाख मास का संपूर्ण फल प्राप्त हो सके और आपको इसका पुण्य धन मिल सके। आइए अब हम वैशाख मास के महात्म्य का बाईसवाँ अध्याय सुनते हैं। इस अध्याय में व्याध और शंख मुनि का संवाद आएगा। साथ ही व्याध शंख मुनि से वैशाख धर्म को पूछते हैं और अपने पूर्व जन्म के बारे में भी पूछते हैं। तब शंख मुनि व्याध को उसके पूर्व जन्म का सारा वृतांत सुनाते हैं और वैशाख धर्म के बारे में भी बताते हैं। यह सारा महात्म्य हम इस अध्याय में सुनेंगे। आइए अब हम वैशाख मास के महात्म्य का बाईसवाँ अध्याय सुनते हैं। व्याध शंख मुनि से बोले कि हे महात्मन, मैं अत्यंत ही दुर्बुद्धि और पापी हूँ। हे दया के सागर, अब आप मेरे ऊपर कृपा कीजिए। अब मैं जान गया हूँ कि आपके हाथों ही मेरा उद्धार होगा। हे ब्राह्मण देव, मेरी बुद्धि दूषित कर्मों में लगी रही, मैंने पूरी उम्र खोटे कर्म किए। हे देव, अब आप मुझे वैशाख मास के महात्म्य को सुनाइए ताकि मेरे पापों का नाश हो और मुझे सद्बुद्धि प्राप्त हो। भगवान विष्णु की कृपा से ही आपका मेरे से मिलन हुआ है। व्याध के भक्ति युक्त वचन सुनकर शंख मुनि व्याध से बोले कि हे व्याध, तू धन्य है जो तुझे सद्बुद्धि प्राप्त हुई और तू विष्णु की कथा को सुनना चाहता है। हे व्याध, अगर तू अपने पूर्व जन्म के पापों को और इस जन्म के दूषित कर्मों को धोना चाहता है तो तुझे बैसाख के धर्मों का पालन करना चाहिए। हे व्याध, यहाँ पर बहुत गर्मी है और धूप भी है, न तो यहाँ वृक्षों की छाया है और न ही पीने को पानी है। इस कारण हमें ऐसी जगह जाना चाहिए जहाँ वृक्षों की ठंडी छाया हो और पीने को शीतल जल हो। वहीं बैठकर स्वस्थ चित्त से मैं तुम्हें पापनाशक बैसाख का महात्म्य सुनाऊंगा। तब व्याध हाथ जोड़कर बोला कि हे ब्राह्मण देव, यहाँ से थोड़ी दूर आगे एक निर्मल सरोवर है जहाँ फलों से लदे केत के वृक्ष भी हैं। वहाँ निश्चय ही आपका चित्त प्रसन्न हो जाएगा। व्याध की बात सुनकर शंख मुनि उसके साथ उस स्थान पर चल दिए। वहां वास्तव में ही एक निर्मल सरोवर था, साथ ही फलों से लदे हुए केत के वृक्ष भी थे।
तब शंख मुनि ने सरोवर में स्नान किया और फिर विष्णु भगवान का पूजन किया। तब तक व्याध भी केत के मीठे फल लेकर आ गया। तब शंख मुनि ने व्याध के लाए हुए केत के मीठे फल खाए, शीतल जल पिया। तत्पश्चात व्याध कहने लगा कि हे महात्मन, अब आप कृपा करके मुझे बैसाख धर्म के बारे में बताइए। साथ ही मुझे यह भी बताइए कि कौन सा कर्म करने से मुझे व्याध की योनि मिली और मैं दुष्कर्म करता रहा। हे शंख मुनि, आप मुझे मेरे पूर्व जन्म के बारे में भी बताइए। तब शंख मुनि व्याध से बोले कि हे व्याध, अब मैं तुम्हें तुम्हारे पूर्व जन्म के बारे में विस्तार से बताता हूँ, तुम ध्यान से सुनो। हे व्याध, तुम पूर्व जन्म में शाकल नगर में एक वेद पाठी ब्राह्मण थे। तुम्हारा नाम स्तंभ था और तुम श्रीवत्स गोत्र के नाम से जाने जाते थे। तुम्हारी स्त्री बड़ी ही दयालु, धार्मिक, पतिव्रता, सती नारी थी, लेकिन तुम दुर्बुद्धि, पापी, दुराचारी, जुआरी, शराबी और मांसाहारी थे। साथ ही तुम वेश्यागामी भी थे। वेश्या की संगति में रहकर तुमने अच्छे कर्मों का त्याग कर दिया और तुम शूद्र के समान अपना जीवन बिताने लगे। हे व्याध, तुमने अपना सारा सत खो दिया, लेकिन तुम्हारी स्त्री अत्यंत ही रूपवती, गुणवती थी। उसने अपना सत नहीं खोया। वह तुम्हारी और वेश्या की सेवा करती रही। तुम दोनों पलंग पर सोते थे, लेकिन तुम्हारी पतिव्रता नारी जमीन पर सोती थी और तुम्हारी स्त्री रोज तुम्हारे चरणों को धोकर पिया करती थी। जो तुम दोनों आज्ञा देते थे वह उसी का पालन करती थी। इतना कष्टपूर्ण जीवन जीने के बाद भी वह तुझे छोड़कर नहीं गई। एक दिन तुमने भैंस का दूध, मूली और तिल खा लिया। इससे अपथ्य भोजन खाने से तुझे उल्टी और दस्त हो गए और तुझे कुष्ठ रोग भी हो गया। तेरे पूरे शरीर में कीड़े पड़ गए। हे व्याध, जब तक धन था वेश्या ने तेरा साथ दिया और जब धन खत्म हो गया तो बचा कुचा धन और रुपया चोरी करके वह तुझे छोड़कर चली गई। जब तुझे यह पता चला तो तुझे वेश्या से घृणा हो गई। तब तेरी पत्नी ने तेरी खूब सेवा करी। तब तूने अपनी पतिव्रता स्त्री से कहा कि हे सुंदरी, मैं बड़ा ही पापी और निष्ठुर हूँ। हे कल्याणी, मैं तेरा अपराधी हूँ। मैंने तेरा कभी साथ नहीं दिया, न मैंने तेरी कभी इज्जत करी।
हे कल्याणी, जो मनुष्य अपनी स्त्री का मान नहीं करता वह पंद्रह जन्म तक नपुंसक होता है। हे कल्याणी, मैंने हमेशा साधु सन्यासियों और महात्माओं की अवहेलना करी और मैंने हमेशा तेरी अवज्ञा करी, इसलिए निश्चय ही मेरा अगला जन्म पाप योनि में ही पैदा होगा। तब शंख मुनि व्याध से बोले कि हे व्याध, तेरे वचन सुनकर तेरी स्त्री हाथ जोड़कर बोली कि हे स्वामी, आप ऐसा क्यों कहते हैं? मैंने कभी भी आपको दोषी नहीं माना और न कभी मैंने आपके ऊपर क्रोध किया। यदि आपको कोई दुख मिला तो वह मेरे कर्मों का ही फल होगा। हे स्वामी, आप मुझे माफ कर दीजिए, आप दुखी मत होइए। हे स्वामी, जो अपने पति के क्रोध को सहन करे वही साध्वी नारी है। ऐसा कहकर वह अपने पिता और भाई के घर गई और वहां से कुछ धन लाकर उसने तेरी सेवा शुश्रूषा करी। दिन रात वह पतिव्रता स्त्री तेरे मल मूत्र धोती, तुझे स्नान करा के साफ वस्त्र पहनाती, खाना बनाकर अपने हाथों से खिलाती और तेरे कोढ़ में कीड़े पड़ गए जिन्हें वह अपनी उंगलियों से निकालती। रात दिन वह तेरी सेवा में लगी रहती थी। उसने अपनी नींद का भी त्याग कर दिया था। वह ऐसी नारी थी जो तेरे दुख में दुखी होती थी और तेरे सुख में सुखी होती थी और हमेशा भगवान से प्रार्थना करती थी कि हे देव, मेरे पति के रोग को दूर कर दीजिए, मेरे पति के पापों को कम कर दीजिए। आगे शंख मुनि व्याध से बोले कि हे व्याध, एक बार बैसाख की दोपहरी में देवल मुनि तुम्हारे घर आए। देवल मुनि को आता देखकर तेरी स्त्री ने उनका खूब आदर सत्कार किया और बोली कि देवल मुनि आज हमारे घर आए हैं, आज हमारा घर पवित्र हो गया, हमारे घर एक वेद आए हैं, अब मेरे पति का कुष्ठ रोग जल्दी ही दूर हो जाएगा। अब तक जितने भी वैद्य मिले उन्होंने मुझे ठगा है। हे व्याध, तेरी उस स्त्री ने देवल मुनि के चरण धोकर खुद के और तुम्हारे सिर पर चरणों उदक छिड़का। देवल मुनि भूख और प्यास से व्याकुल थे। तब तुमने अपनी स्त्री से कहा कि देवल मुनि को शीतल शरबत और कंद मूल फल खाने के लिए दो। तब तेरी स्त्री ने तेरा कहना मानकर देवल मुनि को शरबत पिलाया, साथ ही कंद मूल फल भी खाने को दिए। इस तरह तुमने देवल मुनि के सानिध्य में पूरी रात्रि बिताई। दूसरे दिन सुबह देवल मुनि अपने गंतव्य स्थान पर चले गए और तुम्हारा भी सन्निपात हो गया। जब तेरी स्त्री ने तुझे त्रिकुटा पिलाया तो तुमने उसकी उंगली काट ली।
तभी तुम्हारे दांत बिछ गए और तेरी स्त्री की उंगली तेरे मुख में ही रह गई। हे व्याध, इसी अवस्था में ही तुम्हारी मृत्यु हो गई। शंख मुनि आगे बोले कि हे व्याध, मरते समय जब तुम्हारे प्राण निकल रहे थे तो तुमने उसी वेश्या का ध्यान किया। फिर तुम्हारी स्त्री ने अपने सोने के कंगन बेचकर ईंधन लेकर आई और चिता बनाई, उसके ऊपर तुझे लिटाया और वह खुद भी चिता में सती हो गई। इस प्रकार सती होने, वैशाख मास में देवल मुनि को शरबत पिलाने, कंदमूल फल खिलाने और चरणों उदक सिर पर छिड़कने से तेरी स्त्री को सद्गति प्राप्त हो गई। परंतु हे व्याध, अंत समय में तुमने वेश्या का ध्यान किया, जिससे तुझे व्याध के घर जन्म लेना पड़ा। इसी कारण तू पाप हिंसा में लगा रहा। हे व्याध, पूर्व जन्म में तूने अपनी स्त्री को देवल मुनि को शरबत पिलाने के लिए कहा था। इसी कारण व्याध योनि में भी तुझे बैसाख धर्म पूछने की सद्बुद्धि प्राप्त हुई। साथ ही तूने बैसाख मास में देवल मुनि के चरणों उद्योग को सिर पर छिड़का था, जिससे तुझे मेरी संगति प्राप्त हुई। हे व्याध, मैंने तुझे तेरे पूर्व जन्म का सारा वृतांत कह सुनाया। हे व्याध, तेरे पूर्व जन्म के सभी पाप और पुण्य मैंने अपनी दिव्य दृष्टि और मनोबल से देखे और तुझे सुनाए। अब तेरी और क्या सुनने की इच्छा है वह मुझे बता, मैं तुझे सुनाने के लिए ही बैठा हूँ। तब आगे शंख मुनि व्याध से बोले कि हे व्याध, अब तेरा चित्त, तेरा मन शुद्ध हो गया है, अब तेरा कल्याण ही होगा।
कि हे राजन, भगवान श्री कृष्ण को प्रसन्न करने वाला स्रोत आज मैं तुम्हें बताता हूँ। उसको सुनने, पढ़ने और सुनाने मात्र से ही मनुष्य के सभी जन्मों के पापों का क्षय हो जाता है। हे राजन, वह स्रोत है, तुम ध्यान से सुनो। आधो देव की देव गर्भ जननम गोपी ग्रह वज्रधनम मायापूतम जीवम तापहरणम गोवर्धनोधरणम कंस चतेधनम कोरवादिननम कुंती सुपाजालनम एतद श्रीमद्भागवतम पुराण कथितम श्री कृष्ण लीला अमृतम अच्युतम केशवम राम नारायणम कृष्ण दामोदरम वासुदेवम हरे श्रीधरम माधवम गोपिका वल्लभम जानकी नायकम रामचंद्रम भजे।
हे राजन, जो मनुष्य इस स्त्रोत को श्रद्धा और विश्वास के साथ जाप करता है तो मनुष्य की सभी मनोकामनाएं पूरी होती है, सभी संकटों से उसे मुक्ति मिलती है, जन्मों के पापों का क्षय होता है, अगला जन्म सुधरता है, मृत्यु का उस व्यक्ति को कभी भय नहीं सताता, यमदूत के दर्शन नहीं होते, यम मार्ग की पीड़ा नहीं झेलनी पड़ती। सुख समृद्धि ऐश्वर्य बढ़ाने वाला यह महास्रोत है। इस स्रोत को जो रोज पढ़ता है, सुनता है, सुनाता है, उसकी आगे आने वाली सात पीढ़ियों को कभी भी गरीबी का दुख नहीं झेलना पड़ता। हे राजन, मैंने तुम्हें भगवान श्री कृष्ण को प्रसन्न करने वाला यह स्रोत बताया। अब मैं तुम्हें भगवान श्री कृष्ण का जीवन भर के क्लेश नाशक मंत्र को बताऊंगा। भगवान श्री कृष्ण का क्लेश नाशक मंत्र तुम ध्यान से सुनो। हे राजन, जो मनुष्य रोज भगवान श्री कृष्ण का यह क्लेश नाशक मंत्र को पढ़ता है, सुनता है, सुनाता है, उसके जीवन में कभी भी क्लेश नहीं रहता। हे राजन, तुम ध्यान से सुनो। वह स्रोत है ओम श्री कृष्णाय शरणम मम या कृष्णाय वासुदेवाय हरिये परमात्मने प्रणत क्लेश नाशाय गोविंदाय नमो नमः। हे राजन, इस मंत्र से भगवान श्री कृष्ण बहुत जल्दी खुश हो जाते हैं। हे राजन, इस मंत्र का अर्थ है कि हे कृष्ण भगवान, हम आपकी शरण में हैं। हे श्री हरि वासुदेव, हे परमात्मा, हे हरि गोविंद, आपको बारंबार प्रणाम है। आप हमारे कष्टों का नाश करें और हमें सर्व सुख प्रदान करें। इस मंत्र का जाप करने से भगवान हरि अत्यंत प्रसन्न हो जाते हैं। वे अपने भक्त का कदम कदम पर साथ देते हैं। हे राजन, जो मनुष्य भगवान श्री कृष्ण के इस मंत्र का जाप करते हैं, भगवान श्री कृष्ण उस व्यक्ति के जीवन में कभी दुख नहीं आने देते। इसलिए हे राजन, जब मनुष्य सब तरह से हार जाता है, दुखी हो जाता है, उसके जीवन में चारों तरफ अंधकार हो जाता है, तब उसे इस स्रोत को पढ़ना चाहिए, सुनना चाहिए। यह स्रोत उस मनुष्य के जीवन में खुशियां लेकर आता है। हे राजन, इस स्रोत से भगवान कृष्ण के साथ राधा रानी भी प्रसन्न होती है। इस स्रोत को जो सुनता है उसकी पारिवारिक समस्याओं का निराकरण हो जाता है। घर के सभी सदस्यों का स्वास्थ्य निरोगी रहता है। कारोबार में दिन दूनी रात चौगुनी तरक्की होती है। पढ़ाई करने वालों को पढ़ाई में मन लगने लग जाता है। निसंतानों को संतान सुख प्राप्त होता है। घर में धन धान्य की वृद्धि होती है। हे राजन, मैंने आज तुम्हें भगवान श्री कृष्ण को प्रसन्न करने वाले मंत्र बताया और साथ ही भगवान श्री कृष्ण का क्लेश नाशक मंत्र भी बताया।
इस प्रकार आज मैंने आपको बैशाख मास के महात्म्य का बाईसवाँ अध्याय सुनाया। मेरे साथ बने रहने के लिए आपका धन्यवाद। आगे के अध्याय के लिए भी आप इसी तरह मेरे साथ बने रहें। धन्यवाद।